जी हाँ, तो a lot of you are still wondering कि क्या हमें CLAT एग्जामिनेशन देना चाहिए, क्या हमें अपना career in the field of law जो है वो चुनना चाहिए, क्या लॉ जो है वो सचमुच एक बहुत ही ज्यादा प्रॉमिसिंग फील्ड है जैसा कि हमेशा बोला जाता है। जी हाँ गाइस एंड गर्ल्स, इन सभी क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए आज यहाँ पर एक सेशन जो है हमारे द्वारा लाया गया है, जिसके अंतर्गत आपको यह बताया जाएगा कि किस प्रकार से आपकी life once you get into the field of law होगी, यानी कि as a student of law आपकी लॉ स्कूल में कैसी लाइफ होने वाली है, और उसके तुरंत बाद जब आप बाहर निकलोगे तो आप क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज जो है वो ग्रैब कर सकते हो एज अ लॉ ग्रेजुएट। इन सभी चीजों पे बात करेंगे। My name is Aditya Rai and I welcome you all to this amazing session. But आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यहां पर दिए गए लाइक बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do hit the subscribe button so that हमारे द्वारा जितने भी वीडियोस यहां पर आपके लिए लाए जाते हैं उन वीडियोस को आप किसी भी तरह से मिस ना करें। जी हां गाइस एंड गर्ल्स, चलिए तो करते हैं शुरुआत। सबसे पहला सवाल ये है हमारे आंखों के सामने कि सर एंड मैम, एक लॉ स्टूडेंट की लाइफ किस प्रकार की होती है? तो आपको सच्चाई बता दूं कि अगर आप लॉ स्कूल में जाते हो, यानी कि आप आफ्टर your, uh, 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 school आप जाते हो कॉलेज में, तो क्या-क्या चीजें हैं जो आपको एज अ लॉ स्टूडेंट करनी पड़ती हैं या फिर आपको एज एन अपॉर्चुनिटी मिलती है। सबसे पहली चीज तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप बहुत ही ज्यादा अच्छी एकेडमिक बुक्स से घिरे हुए होंगे। ये वो बुक्स होंगी जो कि आपको सोसाइटी के बारे में समझाएंगी, ये वो बुक्स होंगी जो अलग-अलग कानूनों के बारे में बताएंगी, ये वो बुक्स होंगी जो कि बताएंगी कि किस प्रकार से हमारे देश में अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर पे अलग-अलग डिसीजंस जो हैं वो जजेस के द्वारा दिए गए, एवोल्यूशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैसे हुआ, इन सभी चीजों पे जिक्र जो है वो आपको इन किताबों में मिलेगा। यानी yes, you will be required to read a lot of books, जिसकी वजह से आप जो है एक बहुत ही ज्यादा एक्सपीरियंस्ड, एक बहुत ही ज्यादा इंटेलेक्चुअल पर्सन बनकर जो है वो लॉ स्कूल से बाहर निकलते हैं। इसके अलावा जो चीज इंपॉर्टेंट है वो है ये, एज अ लॉयर आपके लिए एक चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है and that is your expression. और आपके एक्सप्रेशन को खोलने के लिए, आपके एक्सप्रेशन को और ज्यादा महत्व देने के लिए और आपको सिखाने के लिए कि किस प्रकार से एक्सप्रेशन जो है वो किया जाता है, अलग-अलग एक्टिविटीज लॉ स्कूल के अंदर होती है, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है ये, यानी कि राइटिंग रिसर्च पेपर्स।
आपसे ये उम्मीद की जाती है कि आप अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर पे रिसर्च पेपर्स लिखें। आप जितने ज्यादा अच्छे रिसर्च पेपर्स लिखोगे आपका एक्सप्रेशन उतना ज्यादा बेहतर होते जाएगा। आपको जो है लॉ का एक टॉपिक चूज करना होता है, उस पे जितने भी अलग-अलग रिसर्च पेपर्स ऑलरेडी लिखे हुए हैं, जितने भी यहाँ पर बुक्स हैं, जितने भी लीगल डेवलपमेंट्स हैं, इन सभी को कंपाइल करके आप अपने रिसर्च क्वेश्चन के आंसर तक पहुंचते हो। तो ये जो है आपको डेफिनेटली इंप्रूव करने में मदद करता है अपनी राइटिंग स्किल्स को, अपनी एनालिटिकल स्किल्स को, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स को और उसके बाद आपके एक्सप्रेशन को भी। तो एक लॉ स्कूल में अगर आप डेडिकेटेडली काम करते हो तो by the time you are out of the law school आपने एटलीस्ट 10 टू 15 बहुत अच्छे रिसर्च पेपर्स जो हैं वो लिख लिए होते हैं। This is the minimum number I am telling you. इसके अलावा यस, वाद विवाद यानी कि आपका debating is something which is very important, क्योंकि हम सभी जो हैं as a human being different situation से निकल कर आते हैं, हम डिफरेंट जगहों से जो है डिफरेंट सिचुएशंस में जो है बड़े होते हैं, हमारे नीड्स, हमारे एस्पेक्ट्स, हमारे ओपिनियंस ऑफ लाइफ अलग-अलग होते हैं। इसीलिए किस प्रकार से किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर पे सामने वाले व्यक्ति का ओपिनियन है और आपका क्या ओपिनियन है, इन दोनों को साथ में रखना is basically known as debating. तो डिबेटिंग जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बिल्कुल भी वैसी नहीं है जैसी आपको न्यूज चैनल में देखने को मिलती है जहां आप अपने पॉइंट को प्रूव करने के लिए सामने वाले को नीचा दिखाते हो, ऐसा नहीं है। यहां पर आपको अपना पॉइंट बेहतर तरीके से रखते हुए सिख-, आ, आना चाहिए और वो चीज आपको यहां सीखने का मौका मिलता है। इसके अलावा yes, dispute resolution, dispute resolution जैसी चीजें भी आपको यहां पर करने को मिलती हैं, जहां पर दो पार्टीज आपके पास आएंगी, वो अपने अपने पक्ष को रखेंगी, आपको क्या करना पड़ेगा, इन दोनों के बीच में सुलह करवानी होगी, इन दोनों के बीच में आपको जो है निगोशिएशन करवाकर, मीडिएशन करवाकर डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवाना होगा। That would be your, that would be your job. इसके अलावा यस, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, और कई बार ये बच्चों के लिए जो लॉ स्कूल जाते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा होता है, बट कई बारी कुछ बच्चों के लिए ये डिफिकल्टी भी होती है क्योंकि ये आपसे चाहता है कि आप अपने कंफर्ट जोन से निकलें। Yes, we are basically talking about the moot courts. Moot courts जो है इसको आप एक तरह से कंसिडर कर सकते हो कि लिटिगेशन की पहली शुरुआत आपकी यहां पर हो जाती है, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर ऐसी प्रैक्टिस होती है जहां पर आपको, आ, एक लीगल प्रपोजिशन दिया जाता है, एक लीगल फैक्चुअल प्रॉब्लम दी जाती है, उसके बेसिस पे दो टीमें बांटी जाती हैं, आपको फॉर एंड अगेंस्ट दोनों में ही अपना मेमोरियल बनाना पड़ता है, एंड फिर उसके बाद आपको ऐसा एज अ मॉक कोर्ट ये पूरी एक्टिविटी करवाई जाती है और उस मॉक कोर्ट में आप अपने पक्ष को रखते हो, सामने वाली पार्टी अपने पक्ष को रखती है, आप अपना रिबर्टल देते हो, सामने वाली पार्टी अपना रिबर्टल देती है। तो इस प्रकार से ये एक्टिविटी आपके अंदर जो अपने आर्ग्यूमेंट को रखने की क्षमता है उसको इंप्रूव करने में मदद करता है। जितनी भी चीजें आपने लॉ में पढ़ी हैं उन सभी चीजों को कैसे अप्लाई करना है वो आपको जो है यहाँ करने में मदद करता है। So definitely this is a great opportunity जो आप करेंगे। इसके अलावा yes you will be doing a lot of internships. When I say internships आपको पता होना चाहिए कि आ, हमारे लिए केवल पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है बल्कि उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कैसे होता है, कैसे अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस काम करते हैं, उनमें लॉ का पढ़ाई जो है वो कैसे काम में आती है, ये सभी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी through these different internship programs, जो कि हर एक लॉ स्टूडेंट को after completion of every semester करना मैंडेटरी होता है। जी हाँ, आप अपनी इंटर्नशिप कर सकते हो लेट सपोज अलग-अलग मंत्रालयों में, मिनिस्ट्रीज में, पार्लियामेंट में, जहां पर जाकर आप देखोगे कि किस प्रकार से जो है वो काम किया जाता है बाय डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस एंड किस प्रकार से जो है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ काम करती है, किस प्रकार से मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस काम करती है, वहां पे लॉ का किस प्रकार से उपयोग किया जाता है, ये सब चीजें आप यहां पर सीखते हैं। इसके अलावा yes you can definitely intern with a law firm. जब हम कहते हैं कि आप लॉ फर्म के साथ काम कर सकते हैं, कहने का तात्पर्य यहां पर यह है कि आप एक लॉ फर्म के साथ जुड़कर उनके साथ लिटिगेशन में, कॉर्पोरेट लॉ में, पेटेंट्स में, ऐसे अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज में आप जाकर जो है वो डेफिनेटली यहां पर काम कर सकते हैं। देन यस, आप supreme court, high court, district court, इन सभी में लॉयर्स के साथ काम कर सकते हैं, या फिर आप उनके जजेस के साथ मिलकर भी देख सकते हैं कि कैसे हमारी जुडिशियल मशीनरी जो है वो कार्य करती है। इसके अलावा there are different institution such as the Competition Commission of India, जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये कैसे काम करती है इसको सीखने के लिए आप इनके साथ इंटर्नशिप कर सकते हैं। या फिर जो हमारा मानव अधिकार आयोग है राष्ट्रीय यानी नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, उनमें जाकर आप काम कर सकते हैं। अलग-अलग ट्राइब्यूनल्स जैसे कि एनजीटी, डीआरटी, इन सभी जगह भी आप जाकर इनकी वर्किंग को जो है समझ सकते हैं। इसके अलावा yes there are different international organisations, जैसे कि आपने एनजीओ के बारे में सुना होगा डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, या फिर आपने सुना है यूएनईपी के बारे में। इन सभी ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेफ, यूनेस्को, इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलकर आप इंटर्नशिप का काम जो है वो समय-समय पर कर सकते हैं। चलिए अब बात आती है करियर आफ्टर ग्रेजुएशन। अगर हम करियर आफ्टर ग्रेजुएशन की बात करें तो सबसे पहली चीज जो है वो है आप अपनी खुद की सेल्फ प्रैक्टिस यानी कि लिटिगेशन में आप जा सकते हैं। आप इस प्रकार से एज एन एडवोकेट अपने आप को रजिस्टर करेंगे, आप कोर्ट जाएंगे, कोर्ट में जाने के बाद आप जज साहब के सामने अलग-अलग केस में अपनी ओपिनियन दोगे, आप अपना जो है पक्ष रखोगे, अपने जो आपके क्लाइंट है उनका पक्ष रखोगे और केस को जीतने में जो है उनकी मदद करेंगे। इसके अलावा yes guys and girls, you can directly go to the most we should say aspired thing in the country, that is the फौज, यानी आप सर्विस ऑफ द नेशन में जाकर जुड़ सकते हैं जैग एंट्री के थ्रू, जहां पर आप डायरेक्टली एंटर कर सकते हो by giving an SSB and not any other written examination like CDS और NDA जो कि पहले देना पड़ता है। So this is again an opportunity जो आपको यहां पर देखने को मिलेगी। इसके अलावा यस, जैसा कि हमने बताया था कि आप लॉ फर्म्स में जा सकते हैं, तो जब आप लॉ फर्म में जाएंगे गाइज एंड गर्ल्स, तो लॉ फर्म में जाने के बाद आप वहां पर as their litigant lawyer, as their corporate lawyer, as their patent attorney, आप इन सभी चीजों के तहत जो है लॉ फर्म के साथ जुड़कर काम कर सकते हैं। जी, इसके अलावा there are other options as well. For example, आप चाहें तो यूपीएससी, स्टेट पीएससी ऐसे एग्जामिनेशंस दे सकते हैं। ऐसे एग्जामिनेशंस को देकर आप आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, अलग-अलग पोजीशंस जो होती हैं उनको आप जो है गैदर कर सकते हो। इसके अलावा यस, आप जो है जुडिशरी का हिस्सा बन सकते हैं। जुडिशरी का हिस्सा आप अलग-अलग स्टेट के सिविल जज एग्जामिनेशन को पार्ट में पार्टिसिपेट करके आ, जो है जज बन सकते हैं। इनके अलावा definitely sir you can become a great academician अगर आपका जो अंदर से पैशन है वो बच्चों को पढ़ाने के लिए आता है, अपने जो नॉलेज आपने गेन किया है उसको इम्पार्ट करने में आता है, सो डेफिनेटली आप यहाँ पर अलग-अलग जो है इस प्रकार के यहाँ पे जॉब जो है एज अ प्रोफेसर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यस, चूंकि आपने अपना एक्सप्रेशन इतना स्ट्रॉन्ग किया है, चूंकि आपने अपनी राइटिंग स्किल्स को इतना स्ट्रॉन्ग किया है, चूंकि आपने अपने ड्राफ्टिंग स्किल्स को इतना इंप्रूव किया है, तो उस वजह से आप बहुत अच्छी तरह से कंटेंट क्रिएशन में जा सकते हैं। साथ ही साथ आप जो है अलग-अलग बड़ी-बड़ी कंपनीज या फिर स्टार्टअप्स जो हैं उनके सीईओ के साथ फाउंडर्स ऑफिस में भी काम कर सकते हैं। चूंकि आपको लॉ का इतना नॉलेज है, कंप्लायंस का इतना नॉलेज है, आपको रिसर्च का इतना नॉलेज है, तो ये सभी चीजें आपको जो है डेफिनेटली मदद करेंगे। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहां पर आपके पास अपॉर्चुनिटीज होगी। Now the question in front of you guys is कि क्या सचमुच आपको लॉ फील्ड में जाना चाहिए after looking into the kind of life you will be having after getting into law? Yes, मेरे ख्याल से तो आपको जाना चाहिए, क्योंकि लॉ जो है वो आपको केवल और केवल मशीन्स के साथ खेलने वाला इंजीनियर नहीं, बल्कि सोसाइटी के नॉर्म्स को समझने वाला सोशल इंजीनियर की तरह जो है वो बनाती है। This is what I believe कि हर एक व्यक्ति को लॉ हमेशा करना ही चाहिए। अगर आप करते हो, आप सोसाइटी को बेहतर समझ पाओगे, आप ह्यूमन रेस को जो है वो थोड़ा बेहतर तरीके से समझ पाओगे। अगर आप अपनी CLAT एग्जामिनेशन या Other Law Entrance Examination की जर्नी को आ, बहुत ही ज्यादा आसान और साथ ही साथ फ्रूटफुल बनाना चाहते हो, then I would say you should definitely join Unacademy, क्योंकि Unacademy में अलग-अलग फैकल्टीज अपने अपने फील्ड्स का एक्सपर्टीज लेकर, for example legal reasoning, for example English, for example logical reasoning, ये सभी कुछ लेकर आपके सामने यहां पर आते हैं।
इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज इस प्लेटफॉर्म पे हैं जिनसे आप चूज कर सकते हैं कि आपको किस फैकल्टी से पढ़ना है। एंड इस चीज के लिए अभी अनअकैडमी आपको अपॉर्चुनिटी दे रही है किस चीज की, सर एंड मैम 25% का डिस्काउंट। जी हाँ, यहां पर अगर आप देखोगे तो आपको 25% का डिस्काउंट जो कि अनअकैडमी की वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये आप जाकर अवेल कर सकते हो। अब इसको अवेल करने के लिए करना क्या है, सब्सक्राइब नाउ पे जाना है। आप यहां देख सकते हो आपको अलग-अलग पैकेजेस देखने को मिल रहे हैं, 24 मंथ्स, 18 मंथ्स, 12 मंथ्स। अब ये क्या है, तो समझिए कि जब आप अनअकैडमी के साथ जुड़ते हैं तो आप केवल और केवल अनअकैडमी के साथ जुड़कर केवल और केवल ऐसा नहीं कर रहे हो कि आप किसी एक बैच में रजिस्टर हो रहे हो, but Unacademy is basically a kind of an amalgamation of all the different kinds of faculties जो कि आपको मदद करेंगे आपके एग्जामिनेशन को निकलवाने में। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो कि आप चूज कर सकते हो आप किस फैकल्टी के साथ पढ़ना चाहते हो, आप किस बैच में पढ़ना चाहते हो, ये सभी चीजें आपके द्वारा चूज की जा सकती हैं। जी हाँ, इसीलिए जैसे नेटफ्लिक्स का, अमेजॉन प्राइम का, इन सभी का सब्सक्रिप्शन होता है, वैसे ही अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन होता है। उसमें जितने भी बैचेस चल रहे हैं, जितने भी अलग-अलग फैकल्टीज, फॉर एग्जांपल अगर लीगल की बात की जाए तो देर आर 3-4 फैकल्टीज जो लीगल पढ़ा रहे हैं। अगर आप बात करो करंट अफेयर्स की, अगेन देर आर 3-4 फैकल्टीज जो करंट अफेयर्स पढ़ा रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट बैचेस में। आप किस बैच में जुड़ना चाहते हो, आप किस फैकल्टी से पढ़ना चाहते हो, ये सभी चीजें आपके सामने होंगी। ठीक है, बस आपको क्या करना है, कितने समय के लिए आपको एक्सेस चाहिए आप ये चूज कर सकते हैं। लेट सपोज अगर आप 24 मंथ्स यानी कि 2 साल का पैकेज लेना चाहते हो तो आपको कुछ अमाउंट देना पड़ेगा, 12 मंथ्स का देना चाहते हो तो कुछ अमाउंट देना पड़ेगा, 6 मंथ्स का देना चाहते हो तो कुछ अमाउंट देना पड़ेगा। अब लेट सपोज मैं 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेता हूं क्योंकि अनअकैडमी, अ, क्योंकि CLAT examination is very near, मैं जाऊंगा प्रोसीड टू पे में। जब मैं प्रोसीड टू पे में जाऊंगा तो वो मुझे यहां पर सब्सक्रिप्शन प्राइस बताएगा। हाउएवर मैं चाहता हूं कि यार ये सब्सक्रिप्शन प्राइस थोड़ा और कम आ जाए, हमको भैया ने बताया है कि 25% डिस्काउंट मिल रहा है, प्लस इसके ऊपर और भी ज्यादा डिस्काउंट है। तो क्या करना होगा, आपको यहां पर आना है जहां ये आपसे पूछेगा कि do you have a referral code, आप बोलोगे यस। बोलेगा कौन सा रेफरल कोड है, तो आप रेफरल कोड में बोलोगे B A R L I V E live, bar live. जैसे ही आपने बार लाइव अप्लाई किया यहां पर आप देख सकते हो कि जो प्राइस है वो स्लैश डाउन हो जाएगा और बहुत ही ज्यादा जितना मैक्सिमम डिस्काउंट अनअकैडमी के पोर्टल पर हो सकता है वो आपको यहां पर देखने को मिलेगा। जी हां, तो ये कोड जो है वो आपको भूलना नहीं है, ये जो कोड है ये आपको भूलना नहीं है। व्हाट इज दिस कोड, मैं आपको जल्दी से दोबारा बता देता हूं। The code is.
B A R, that is being Aditya Rai army live. Bar live code से आपको मैक्सिमम 25% एंड अबव का डिस्काउंट यहां पर देखने को मिलेगा। एट द सेम टाइम याद रखिएगा कि अगर आप थर्टीएथ ऑफ जून के पहले पहले रजिस्टर करते हो तो आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो अनअकैडमी लेकर आया है। क्या? That is known as the assure programme. Assure programme क्या कहता है? अश्योर प्रोग्राम ये कहता है कि अगर आप अनअकैडमी के साथ अपना जर्नी जो है वो स्टार्ट करना चाहते हैं और इस अश्योर प्रोग्राम के अंतर्गत आप 300 आवर्स की क्लासेस कर लेते हो, यानी आपने 300 घंटे की पढ़ाई करी इन टोटल, ठीक है, ऑब्वियसली हर बच्चा करेगा, ये तो बहुत ही मिनिमम है, बट स्टिल मैं ऐसा बोल रहा हूं कि अनअकैडमी चाहती है कि आप 300 घंटे की क्लास करो और 10 लाइव टेस्ट दे दो, 10 टेस्ट दे दो लाइव बैठ के, क्योंकि ये आपको टेस्ट करने में मदद करेगा कि आपने कितनी पढ़ाई करी थी और कितनी आपने जो है सही तरीके से यहां पर एप्लीकेशन किया है। अगर ये दो चीजें आप कर देते हैं गाइज एंड गर्ल्स, तो फिर उस स्थिति में there will be an opportunity जहां पर आपको, जहां पर आपको पूरी तरह से एग्जाम निकालने के लिए परिपक्व बनाया जाएगा। यहां पे you will be in a position where you will be able to crack the examination anyhow. However, even if there are point one chances कि आपका सिलेक्शन नहीं होता है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। अनअकैडमी अश्योर्स यू कि हम आपका हाथ थामेंगे तो आपको एग्जामिनेशन निकलवा कर रहेंगे। कैसे सर? अगर आपने इतना मिनिमम चीजें की है उसके बाद भी सिलेक्शन नहीं होता है तो आप एक साल ड्रॉप लोगे। अनअकैडमी आपके एक साल के लिए पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन अगले साल का फ्री ऑफ कॉस्ट आपको देगी। जी हाँ, यानी पूरा का पूरा सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड रुपीस का पैकेज आपके लिए मुफ्त होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, प्रोवाइडेड आप 300 घंटे की क्लास करते हो और अपनी तरफ से 10 टेस्ट लगाने की मेहनत करते हो। तो इतना अगर आपने बेसिक कर लिया, हमें भरोसा है आपका एग्जाम जरूर निकलेगा, बट स्टिल अगर नहीं निकलता है, we have got you covered, right. तो करना क्या है, अभी जाना है बार लाइव कोड का मदद से अभी अनअकैडमी के पोर्टल पर रजिस्टर करना है, क्योंकि देर आर डिफरेंट बैचेस जो कि चालू हो चुके हैं। मैं आप सभी को दिखा देता हूं किन बैचेस की हम यहां पर बात कर रहे हैं। आप देख सकते हो अगर आप तैयारी कर रहे हो तो संकल्प बैच जो है ये आपका ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई से ही शुरू हुआ है। यहां आप देख सकते हो कुछ CLAT के टॉपर्स जिन्होंने अपना नाम और साथ ही साथ अनअकैडमी का नाम यहां पर जो है रोशन किया है, ये सभी यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आप जो डिफरेंट पैकेजेस हैं, अलग-अलग फैकल्टीज हैं, आप देख सकते हो ये आ, मेरी तस्वीर है यहाँ पर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे Saumil sir, Honey sir, Pooja ma'am, Agni sir, ये सभी आपके लिए, वैष्णवी मैम, ये सभी आपके लिए तैयार खड़े हुए हैं कि आप आइए और हमारे साथ अपने एग्जामिनेशन की शुरुआत जल्द से जल्द करिए। ठीक है, तो मेरा आपसे अभी भी अनुरोध होगा, जल्दी जाइए, grab this opportunity, invest in your future, once and for all. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.